स्कूली सिक्षा मंत्री चोधरी कवरपाल गुजर का ये वीडियो वाइरल है और हो भी क्यों ना जब सदन में विपक्स के सवालों का जवाब देते हुए सिक्षा मंत्री ही आंकड़े पढ़ने में लड़ खणाने लगे और फिर स्पीकर की मदल के बाद भी सही से आंकड़ा न पढ़ा जाए तो उनकी योगिता और उपयोगिता पर सवाल उठने लाजमी है आगे बढ़ने से पहले आप एक बार सिक्षा मंत्री कवरपाल गूजर का ये कारनमा देखिए चले शिक्षा बाग दोरा कुल एक लाग श्यत्र नहीं दस अजार साथ सो एक लाग श्यत्र अजार साथ अजार सेशन श्यत्र एक लाग साथ जार चेस्सो चतिस दसलम चरासी क्रोड रुपे का उपयोग कर लिए तो सुना आपने कितनी कोशिशों के बाद हमारे सिक्षा मंत्री किसी तरह ये आकडा पढ़ने में सफल हुए वो भी स्पीकर की मदद के बाद अब जरा सोचे कि सिक्षा मंत्री का ये वीडियो जब प्रदेश के स्कूली बच्चे और उनके अभी भावक देखेंगे तो वो क्या सोचेंगे वैसे तो कवरपाल गुजर बारवी पास हैं लेकिन आकडे पढ़ने में वो गच्चा खा जाते हैं हमारा मकसद यहां सिक्षा मंत्री की इजदत उचालना बिल्कुल नहीं है हमने इस मामले पर उनसे सफाई भी लेनी चाही लेकिन उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया मगर जंता तो सवाल करेगी कि जब हर छोटी बड़ी जिम्मदारी देने से पहले एक आम नागरिक की योगिता से लेकर उसके अनुभव तक सब चीजों को नापा तोला जाता है तो ऐसे में सिक्षा जैसे महतपूर्ण विभाग को समालने वाले नेता जी की योगिता और उपयोगिता को भी नापा तोला जाना चाहिए बहराल इस घटना पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथी परदेश की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हर्याना तक